Hello friends, welcome to my SPD Online Study. दोस्तों देखिए, हम लोग आज बात करेंगे English ka Mock test के रिगार्डिंग हम लोग बात करेंगे। देखिए यहाँ पे English ka Mock test जो है वो English ka Mock test 5 number हो रहा है। अगर पिछले, पिछले वाला Mock test अगर आप नहीं देखे हैं तो उसे जाकर आप देख सकते हैं। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं Mock test number 5। देखिए यहाँ पे आपका जो English ka Mock test कराया जाता है, Physics का Mock test कराया जाता है, English का वोकेबलरी कराया जाता है, Physics का टॉपिक वाइज भी कराया जाता है और English का टॉपिक वाइज भी कराया जाता है। जैसे प्रीपोजिशन आप देख रहे होंगे, idiom phrase, synonyms, One word substitution, ये सारे कराए जा रहे हैं। तो चलिए हम लोग बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं Mock test number 5। देखिए यहाँ पे बोल रहा है, देखिए आपको वीडियो को पॉज करके आपको भी सॉल्व करना है। His father and his mother were standing beside him, इसमें हम लोग को एरर खोजना है, एरर फाइंड करना है। तो देखिए his father and his mother were standing beside him, तो देखिए इसमें जो एरर है इसमें किसी पार्ट में भी एरर नहीं है, इसमें नो एरर है। देखिए कैसे, क्योंकि his father and his mother, his father and his mother ये दोनों एंड के साथ जुड़े हैं तो ये दोनों प्लूरल हो गए, और प्लूरल के साथ ये जो वर्ब है वो भी प्लूरल है। स्टैंडिंग, ठीक है, वेयर स्टैंडिंग बिसाइड हिम। देखिए यहाँ पे मोस्टली हम लोग क्या करेंगे, बिसाइड के जगह यहाँ पे हम लोग एरर सी पार्ट में कर देंगे, लेकिन यहाँ पे एरर नहीं है। बिसाइड मीन्स होता है के बगल में, और बिसाइड्स होता है B E S I D E S, besides मतलब होता है के अलावा, के अतिरिक्त, और बिसाइड मीन्स होता है के बगल में। तो ये सही है, his father and his mother were standing beside him, यानी उसके पिता और उसके माता उसके बगल में खड़े थे। तो देखिए यहाँ पे हम लोगों का जो इसमें कोई भी एरर नहीं है, कोई भी एरर नहीं है। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। The ladder, the ladder dash, the ladder was put on the wall. इसमें बताना है इसमें से एरर किस पार्ट में है। तो देखिए इसमें सबसे पहले हम लोग देख रहे हैं the ladder, the ladder was put on the wall, तो यहाँ पे जो एरर है इसमें सी पार्ट में है। देखिए यहाँ पे ऑन जो प्रीपोजिशन है यहाँ पे ऑन नहीं होकर यहाँ पे होगा against. The ladder was put against the wall. अगर कोई भी वस्तु या कोई भी चीज़ अगर किसी के सहारे खड़े हो, खड़ा हो तो उसके साथ हम लोग प्रीपोजिशन अगेंस्ट का यूज करते हैं। तो the ladder was put on नहीं होगा, यहाँ पे अगेंस्ट होगा, A G A I N S, against the wall. Next हम लोग देखते हैं women after women spoke against the practice of dowry. तो देखिए यहाँ पे हम लोग को देखना है कि एरर किस में है। वीडियो को पॉज कीजिए, आप भी एरर फाइंड कीजिए। तो देखिए यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं वोमेन आफ्टर वोमेन, यहाँ पे जो एरर है वो ए पार्ट में है। कैसे है यहाँ पे वोमेन आफ्टर वोमेन, यहाँ पे देखिए जो आफ्टर ये, ये प्रीपोजिशन है और women W O M E N, ये वोमेन ही ये प्लूरल है और वोमेन ये दोनों प्लूरल हैं। तो देखिए अगर दो सेंटेंस प्रीपोजिशन से जुड़े हों तो दोनों सिंगुलर रहता है, जैसे स्टेप बाय स्टेप होता है। जैसे आप लोगों को पता है Step by step, step by step होता है। देखिए यहाँ पे स्टेप में एस तो नहीं लगा है, इसमें भी एस नहीं लगा, स्टेप, स्टेप्स बाई स्टेप्स तो नहीं हुआ है, स्टेप बाई स्टेप हुआ है। जैसे डोर टू डोर होता है, D O double R, door to door, तो देखिए इसमें भी प्लूरल नहीं बन रहा है, यानी अगर प्रीपोजिशन से दो वर्ड जुड़े हैं तो दोनों सिंगुलर होते हैं। जैसे यहाँ पे तो ओमेन है, W O M E N, तो यहाँ पे होगा W O M A N, woman after woman, woman after woman spoke against the practice of dowry. तो यहाँ पे हो जाएगा women, W O M A N, women after women, W O M A N, women spoke against the practice of dowry. तो देखिए यहाँ पे जो एरर है वो आपका ए पार्ट में है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, इसमें हम लोग को भी एरर फाइंड करना है। The introduction of tea, coffee and such other beverage have not been without some effect. तो देखिए हम लोग को इसमें एरर फाइंड करना है, इसमें एरर किस पार्ट में है। तो देखिए the introduction of tea, coffee and such other beverage have not been without some effect. यहाँ पे जो एरर है हम लोग का वो है बी पार्ट में। बी पार्ट में इसलिए है कि देखिए the introduction of tea, the introduction of tea, coffee and such other beverage have not been without some effect. तो हम लोग का देखिए the introduction of tea, of है प्रीपोजिशन है, और the introduction of tea, coffee and such other beverage, तो ऑफ के पहले जो है वो हम लोग का सब्जेक्ट वो सिंगुलर है, तो यहाँ पर हम लोग का जो have not होकर यहाँ पे होगा has not been. The introduction of tea, coffee and such other beverage has not been without some effect. तो यहाँ पे जो एरर है हम लोग का वो है बी पार्ट में, क्योंकि देखिए यहाँ पे जो ऑफ है वो प्रीपोजिशन है और प्रीपोजिशन के पहले के सब्जेक्ट के अनुसार वर्ब आता है, तो यहाँ पे हो जाएगा हैज़। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं this ओपिनी, this poisonous gas, this poisonous gases will affect our health. इसमें हम लोग को एरर फाइंड करना है, this poisonous, this poisonous gases will affect our health. तो देखिए यहाँ पे जो एरर है हम लोग का है वो है बी पार्ट में। बी पार्ट में इसलिए एरर है कि this poisonous gas will affect, देखिए विल है और इसके बाद, इसके बाद वर्ब आता है, तो वर्ब आता है तो यहाँ पे अफेक्ट होगा, A double F E C T affect होगा। अफेक्ट में ये अफेक्ट वर्ब है और ये इफेक्ट नाउन है। अफेक्ट मीन्स होता है प्रभावित करना और अफेक्ट मीन्स होता है प्रभाव। तो यहाँ पर A double F E C T, जिसमें A double F E C T आता है वो होता है वर्ब, और जो इसमें E double F E C T effect आता है वो होता है नाउन। तो देखिए यहाँ पर विल है, तो विल के बाद तो वर्ब आएगा, नाउन नहीं आएगा। जैसे Ram is go to house या राम गो टू हाउस, इसके बाद ये विल के, ये इसके बाद जो आता है will, shall, is, am, are, इस सब के साथ इसके बाद वर्ब आता है, नाउन नहीं आता है। तो यहाँ पे हम लोग का जो होगा वहाँ पे हम लोग का जो एरर है वो बी पार्ट में है, यहाँ पे इफेक्ट होगा, इफेक्ट नहीं। चलिए हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट दे रहा है choose the best expression of the following word. यहाँ पे हम लोग को synonyms फाइंड करना है। फ्लीटिंग का synonyms क्या होगा? टेम्प्रोरी होगा, जेनरस होगा, विलफुल होगा या एक्मी होगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पे जो इसका होगा synonyms, हाँ synonyms हम लोग को फाइंड करना है। तो फ्लीटिंग का synonyms हम लोग का हो गया टेम्प्रोरी। टेम्प्रोरी मीन्स मतलब कुछ देर के लिए, क्षणिक होता है। फ्लीटिंग मीन्स, फ्लीटिंग का क्या होगा synonyms? टेम्प्रोरी। इसका ट्रांजिस्ट्री भी होता है, T R A N S I T O R Y, transitory होता है, टेम्प्रोरी होता है, फ्लीटिंग होता है, ट्रांस ट्रांजिस्ट्री होता है और टेम्प्रोरी होता है। जेनरस का होगा benevolent, B E N E V O L E N T, benevolent means आपको पता है उदारता, उदार होता है। विलफुल मीन्स होता है जानबूझकर, यानी इसका डेलिबरेट होगा डी ई एल आई, एक minute, D E L I B E R A T E, deliberate हो जाएगा। विलफुल का डेलिबरेट हो जाएगा और फ्लीटिंग का ट्रांजिस्ट्री, टेम्पोररी और will generous का बेनिवोलेंट। और एक्मी का आपका हो गया, एक्मी से होता है pinnacle, P I N A double C L E, pinnacle भी हो सकता है, पारामाउंट भी हो सकता है, P A R A, paramount में शिखर होता है, सुप्रीम हो जाएगा। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं synonyms. नेक्स्ट हम लोग देखना है जोबियल। जोबियल का क्या होगा? टेसिटर्न होगा, ऑब्डुरेट होगा, वेरी होगा या मैरी होगा। तो जोबियल का जो synonyms होगा हम लोग का वो होगा मैरी। जोबियल मीन्स होता है खुशी, आनंद। तो इसका जोबियल का एक और था, एक और होता है blithesome, B L I T H, blithe S O M E, blithesome भी होता है। तो जोबियल का ब्लिथसम हो गया और मेरी हो गया। इसका synonyms हम लोग फाइंड करें। टेसिटर्न मीन्स होता है कम बोलने वाला, जो कम बोलता है, यानी साई टाइप के पर्सन। तो इसका होता है टेसिटर्न का इंट्रोवर्ट भी होता है, I N T R O V E R T, introvert होता है। तो जोबियल का हम लोग को पता हो गया, इसका synonyms हो गया मेरी। टेसिटर्न का इंट्रोवर्ट, टेसिटर्न का हम लोग का इंट्रोवर्ट हो गया। ऑब्डुरेट मीन्स होता है जिद्दी, इसका हो गया stubborn, S T U double B O R N, stubborn हो जाएगा। हेड स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, H E A D head S T R O N G, head strong हो जाएगा। ऑब्डुरेट का हो जाएगा जिद्दी, स्टबर्न, हेड स्ट्रॉन्ग। ऑब्स्टिनेट हो जाएगा, O B S T I N A T, obstinate भी हो जाएगा। तो देखिए हम लोग को पता चल गया, इसका ऑब्डुरेट का पता चल गया। ऑब्डुरेट मीन्स होता है जिद्दी, स्टबर्न, हेड स्ट्रॉन्ग, ऑब्स्टिनेट। टेसिटर्न का पता है इंट्रोवर्ट यानी कम बोलने वाला। जोबियल मीन्स ब्लिथसम या मैरी, और वेरी मीन्स होता है चौकन्ना यानी अलर्ट रहना। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं One word substitution. देखिए हम लोग का One word substitution बताना है कि इसमें से कौन सा होगा। तो देखिए पहले वीडियो का पॉज कीजिए क्योंकि ये Mock test है। Mock test में आपको खुद से आंसर देना है। A person who is always dissatisfied, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा malcontent, M A L C O N T E N T, malcontent means होता है a person who is always dissatisfied, मतलब ऐसा व्यक्ति जो हमेशा असंतुष्ट रहता है।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, देखिए देखिए हेयरसी मीन्स क्या होता है, H E R S Y, heresy means होता है विधर्म, इसका होता है विधर्म। मालकोंटेंट मीन्स होता है जो असंतुष्ट, और फेलन मीन्स होता है अपराधी, slayer, S L A Y E R, slayer. तो हम लोग अब नेक्स्ट देखते हैं One word substitution. देखिए यहाँ Mock test है, आपको भी खुद से आंसर देना है। A professional rider in horse races, a professional rider in horse races, तो हॉर्स राइडर होगा, जॉकी होगा, स्क्रू होगा या राइडर होगा। तो देखिए इसका जो आंसर होगा वो होगा, इसका जो आंसर होगा आपको बता दें एक मिनट, इसका आंसर होगा वो होगा jockey. A professional rider in horse races, यानी एक हॉर्स रेसेस का जो प्रोफेशनल राइडर होता है उसे बोलते हैं जॉकी, जॉकी, जॉकी बोलेंगे, या इसका बोलेंगे skip jack, S K I P skip, J S C K skip jack भी होता है। तो इसका हो जाएगा जॉकी या skip jack, S K I P skip jack. Next हम लोग देखते हैं idiom phrase. हम लोग को देखना है इसमें से इंडियन idiom phrase कौन सा है। A bolt from the blue, a bolt from the blue का इसमें से क्या होगा, ए डिलेड इवेंट होगा, एन इनएक्सप्लिकेबल इवेंट होगा, अनएक्सपेक्टेड इवेंट होगा या एन अनप्लेजेंट इवेंट होगा। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा C, on an unexpected event. जो अचानक से कोई इवेंट घटना घट जाता है उसे बोलते हैं a bolt from the blue. Next हम लोग देखते हैं question, to bite the dust, to bite the dust का क्या होगा, इट वोरासियसली होगा, have nothing to eat, eat roots होगा या टू फेल होगा। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा डी, टू फेल यानी असफल होना, to bite the dust. Next हम लोग देखते हैं आपका find the incorrectly spelled word. हम लोग को इसमें से इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड फाइंड करना है। तो इसमें से आपको जो वर्ड गलत है उसे फाइंड करना है। तो इसमें से देखिए कौन सा होगा, ए होगा, B two one two three four, इसमें से कौन होगा। तो इसका जो आंसर है वो होगा सी। सेक्रीफाइसिंग का होगा S A C R I F I C I N G होता है सेक्रीफाइसिंग। रेस्टोरेंट का आपका वर्ड सही है, R E S T A U R N T restaurant. नोजियंस का सही है, कोलाबोरेट का सही है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, इसमें भी हम लोग को बताना है इनकरेक्ट स्पेल्ड वर्ड, यानी इसमें से कौन सा वर्ड गलत है। वैक्यूम होगा, टेलीग्राम होगा, सबसिक्वेंस होगा या एक्यूरेट होगा। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा फोर। एक्यूरेट में डबल सी यू एक सिर्फ वन are आता है, A double C U R A T E accurate, A double C U R A T E accurate आता है। और ये सब जो वर्ड हैं आप लोग को याद कर लेने हैं। देखिए एक वर्ड इसमें से इसलिए कराया जा रहा है कि इसमें से आपको चारों याद हो जाए। पिछले वाला भी जो है उसे भी याद कर लीजिएगा, और जो अभी का है एक्यूरेट और सबसिक्वेंस, टेलीग्राम और वैक्यूम, ये सब याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं Change active to passive voice, हम लोग को active to passive voice change करना है। Nobody could solve the matter, nobody could solve, solve the matter, इसमें से कौन सा आंसर सही है? तो आपको वीडियो को पॉज कीजिए और आंसर खुद से फाइंड कीजिए। Nobody could solve the matter, तो इसका the matter could be solve by, the matter could not be solved, इसका जो आंसर होगा वो होगा 4। इसका the matter हम लोग फर्स्ट में लिख दिए, कुड हो गया, और जो सेंटेंस है वो निगेटिव है तो नॉट लग गया, उसके बाद बी हो गया, उसके बाद सॉल्व हो गया। ये आसान है पैसिव वॉइस, अब इसे आराम से बना सकते हैं। The matter could not be solved. Next हम लोग देखते हैं, देखिए ये भी एक्टिव टू पैसिव चेंज करना है। Listen to me, listen to me, देखिए ये इम्परेटिव सेंटेंस है और जो इम्परेटिव सेंटेंस होता है उसको बनाने के लिए हम लोग पहले सब्जेक्ट लिखते हैं, सब्जेक्ट प्लस शुड लिखेंगे, शुड के बाद हम लोग बी लिखेंगे, बी के बाद वर्ब 3 लिखेंगे, उसके बाद प्रीपोजिशन, जो भी प्रीपोजिशन आएगा उसे हम लोग लास्ट में लिखेंगे। तो लिसन टू मी, तो मी का हो गया I, I should be listen to, तो देखिए इसका जो आंसर होगा वो होगा 3। देखिए ये Mock test है इसलिए ज़्यादा टाइम नहीं दिया जा रहा है, Mock test है, आप आराम से खुद से वीडियो को पॉज कीजिए और खुद से आंसर चूज कीजिए कौन सा आंसर सही होगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं चेंज द नरेशन, नरेशन हम लोग को चेंज करना है। He said don't be foolish, तो इसमें से बताना है 1 2 3 4 में से कौन सा सही है। तो he said don't be foolish, तो ही को हम लोग लिखेंगे he told me, he told me not to be foolish, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा 2। देखिए he said को टोल्ड मी चेंज कर दिए और यहाँ पे ऑब्जेक्टिव में हम लोग खुद से मान सकते हैं। तो ही टोल्ड मी, ज़्यादातर हम लोग मी मानते हैं, तो he told me not to be foolish, तो इसका जो सही आंसर है वो हो गया 2, he told me not to be foolish. Next हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है। इसमें भी हम लोग को नरेशन चेंज करना है। Mohan said I am going to house, Mohan said I am going to house, तो इसका क्या होगा? तो देखिए यहाँ पे मोहन सेड है, Mohan said that he is going to house, ये तो होगा नहीं क्योंकि यहाँ पे देखिए नरेशन में हम लोग सेंटेंस को चेंज करते हैं, तो एम है तो हम लोग का वाज वेयर होगा, तो वाज वेयर हम लोग को किस दो में दिख रहा है, तो was were Mohan said that he was going to school, I को चेंज करेंगे मोहन के अनुसार तो यहाँ पे होगा ही, he was going to school, तो इसका जो आंसर है वो है second, Mohan said that he was going to school. Next हम लोग देखते हैं अरेंज द गिवन सेंटेंस, यानी सेंटेंस को हम लोग को अरेंज करना है। If there are no trees hence afforestation drive is essential. तो इसमें से देखिए सब-, सबसे पहले वीडियो को पॉज कीजिए और ये खुद से जंबल वर्ड्स है, पी क्यू आर एस बोलते हैं इसको, अरेंज द सेंटेंस, इसी को हम लोग को ये इस आपके एग्जाम में एक्स और वाई ग्रुप में आपका एक आता है, जंबल वर्ड्स आएगा। तो देखिए इसे हम लोग इसका जो सही है वो है डी।
डी कैसे देखिए, if there are no trees the upper layer of the rich soil, the upper layer of the rich soil gets washed in rain. This upper layer is the most fertile part of the soil, thus, thus the yield of crops is low, hence अतः afforestation drive is essential. तो देखिए इसे आप लोगों को पढ़कर खुद से मीनिंग निकालना पड़ेगा, उसके बाद ही सॉल्व करना पड़ेगा। तो इसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है, लेकिन इसको आप वीडियो को पॉज करके इसको खुद से कीजिए। तो इसका जो आंसर होगा वो हो गया डी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट भी है अरेंज करना है। तो देखिए वीडियो को पॉज कीजिए और खुद से फाइंड कीजिए। An electrical circuit, an electrical circuit dash carry electricity. तो इसका जो आंसर है वो होगा आपका ए। ए ऐसे हो क्यों होगा, देखिए an electrical circuit is a circle, an electrical circuit is a circle of wires, यानी वायर का एक सर्कल है, विच इज़ डिजाइन टू, जिसे डिजाइन किया गया कैरी इलेक्ट्रिसिटी, करंट को ढोने के लिए, यानी करंट को एक जगह से दूसरे जगह ले जाने के लिए। तो an electrical circuit is a circle, an electrical circuit is a circle of wires which is design to carry electricity. तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ए। नेक्स्ट हम लोग को देखते हैं question, she was compensated, she was compensated dash the loss. तो इसमें फोर होगा, टू होगा, ऑन होगा या विथ होगा। ये प्रीपोजिशन है और प्रीपोजिशन आपको खुद से बताना है। तो कंपनसेटेड मीन्स होता है भरपाई करना है। तो she was compensated for the loss, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ए, कॉम्पेंसेटेड या पे फॉर। पे के साथ भी प्रीपोजिशन फॉर आता है और कॉम्पेंसेटेड के साथ भी प्रीपोजिशन फॉर आता है। तो इसका जो आंसर होगा वो हो गया ए। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। I can not deprive him dash of his right. तो इसमें देखिए ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा। तो देखिए वीडियो पॉज कीजिए और इसको आप भी करेक्ट कीजिए। I can not, I can not deprive, I can not deprive of his right. Deprive के साथ प्रीपोजिशन होता है of, lack of, deprive of, lack of, deprive of होता है, डिवॉइड ऑफ होता है। इसका देखिए एल ए सी के लैक, लैक होगा, deprive D E P R I V E deprive हो गया, डिवॉइड होगा D E V O I D devoid, इस सब के साथ प्रीपोजिशन आता है ऑफ। तो I can not deprive him of his right, यानी हम उसे उसके अधिकार से वंचित नहीं कर सकते हैं। तो I can not deprived, I can't deprive him of his right. Lack L A C के लैक के साथ भी पोजीशन ऑफ आता है, डिप्राइव के साथ प्रीपोजिशन ऑफ आता है, डिवॉइड के साथ भी प्रीपोजिशन ऑफ आता है। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट है I shall take revenge dash you. तो देखिए जो रिवेंज है, रिवेंज दो तरह से यूज होता है, एक नाउन और एक वर्ब। तो R E V E N G E, अगर रिवेंज नाउन की तरह यूज है तो उसके साथ फ्रॉम आएगा preposition F R O M. अगर रिवेंज वर्ब की तरह यूज हो तो उसके साथ प्रीपोजिशन ऑन आएगा। तो देखिए यहाँ पर I shall take revenge, I shall take revenge यहाँ पर नाउन की तरह यूज हुआ है, तो I shall take revenge from you, तो I shall take revenge from you. और देखिए वर्ब की तरह अगर यूज हो तो देखिए यहाँ पे मान लीजिए अगर वर्ब की तरह यूज होगा, जैसे he R E V E N G E T, he revenged himself, he revenged himself dash energy, E N E N, he sorry, he revenge himself dash enemy, E N E M Y, enemy. तो देखिए इसके साथ जो रिवेंज, यहाँ पे जो रिवेंज यूज हुआ है वो वर्ब की तरह यूज हुआ है, तो यहाँ पे जो आएगा इसका प्रीपोजिशन ऑन आएगा। लेकिन I shall take revenge जो है यहाँ पे ये नाउन की तरह यूज यूज हुआ है, इसलिए यहाँ पे जो प्रीपोजिशन आएगा यहाँ पे होगा फ्रॉम। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे ही revenged himself dash on enemy, तो इसके साथ प्रीपोजिशन ऑन हो गया, ऑन इनेमी, क्योंकि यहाँ पर रिवेंज वर्ब की तरह यूज हुआ है और यहाँ पे जो रिवेंज है वो नाउन की तरह यूज हुआ है, इसलिए यहाँ पे होगा फ्रॉम। तो इसका जो आंसर होगा आपका सी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं fill in the blanks with the words given below. देखिए इसमें भी हम लोग को बताना है कि इसमें से कौन सा करेक्ट है। To my dash he was innocent, to my dash he was innocent. तो देखिए यहाँ पे जो माई है वो क्या है, पॉजिटिव एडजेक्टिव है, जैसे he is my car, he is, he is our family. तो जो पॉजिटिव एडजेक्टिव है उसके उसके बाद हम लोग का नाउन आता है, जैसे my car, my toy, my cycle, our school. तो स्कूल, टॉय, कार, ये सब क्या है, ये सब नाउन है। तो to my dash he was innocent, तो माई के बाद बिलीफ जो आएगा यहाँ पे नाउन आएगा। तो देखिए ये जो बिलीफ है, एक मिनट, जो आपका ये बिलीफ है ये तो आपका बिलीफ हो गया वर्ब, और जो ये बिलीफ है ये हो गया नाउन। बिलीव मीन्स होता है एक विश्वास करना और एक बिलीव मीन्स होता है विश्वास। तो to my belief, to my belief he was innocent, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा B, to my belief he was innocent. तो इसका आंसर हो गया बी, क्योंकि बिलीफ ये है नाउन और ये बिलीफ है आपका, ये बिलीव है वर्ब। तो यहाँ पे जो बिलीफ है वो नाउन है, इसलिए यहाँ पर B E L I E F belief हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं This is the best idea dash I can do, तो this is the best idea dash I can do, तो इसके साथ क्या होगा, हुम होगा, विच होगा, डैट होगा या वूज होगा। तो इसके साथ जो होगा वो होगा डैट, क्योंकि देखिए the best यहाँ पे सुपरलेटिव डिग्री है और सुपरलेटिव डिग्री के बाद हमेशा डैट का प्रयोग होता है। तो this is the best idea that can I do, तो यहाँ पे डैट का प्रयोग होगा, तो इसका जो आंसर होगा वो हो गया सी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, देखिए antonyms of foe, F O E, foe means क्या होता है, एडवर्सरी होगा, फ्रेंड होगा, फीबल होगा, इनेमी होगा। इसका एंटोनिम्स फाइंड करना है। तो देखिए फो मीन्स होता है enemy, E N E M Y, enemy. तो इसका जो आंसर होगा इसका अपोजिट बताना है, तो इसका हो गया फ्रेंड। फो मीन्स होता है इनेमी, तो इसलिए इसका जो आंसर होगा फ्रेंड होगा। देखिए फो का synonyms होगा इनेमी, एडवर्सरी, ये दोनों इसका synonyms हैं, एडवर्सरी और आपका इनेमी, ये दोनों आपका फो का synonyms है। और फ्रेंड जो हो गया आपका एंटोनिम्स हो गया। और फीबल मीन्स होता है कमजोर यानी weak, W E A K, weak. Next हम लोग देखते हैं, इसमें भी एंटोनिम्स हम लोग को फाइंड करना है। सफिश, सफिश मीन्स होता है पर्याप्त, सफिश जैसे सफिशियंट, सफिश मीन्स होता है पर्याप्त, इसका जो आन-, जो आंसर है वो होगा लैक। लैक मीन्स होता है कम मात्रा यानी थोड़ा मात्रा में, तो सफिश का एंटोनिम्स हो गया लैक। नेबुलस मीन्स होता है, देखिए नेबुलस मीन्स होता है धुंधला, तो इसका हैजी होता है, H A Z Y, hazy यानी अनक्लियर। बॉर्डर पता है, थ्री थ्रेश होल्ड मीन्स को पता है, थ्रेश होल्ड मीन्स होता है चौखट या दरवाज़ा। बॉर्डर आपको पता है नेबुलस हो गया, नेबुलस मीन्स होता है हैजी यानी, अ, अनक्लियर। और आपका सफिश मीन्स होता है पर्याप्त, इसका एंटोनिम्स हो गया lack, L A C K. Next हम लोग देखते हैं change this form into adjective. जो गोल्ड दिया है इसको एडजेक्टिव में हम लोग को चेंज करना है। तो वीडियो को पॉज कीजिए, आप भी इसमें से देखिए कौन सा एडजेक्टिव होगा। तो इसका जो क्योंकि आपका एक्स और वाई ग्रुप में या S S R double A में आपका एक एडजेक्टिव पूछता है, तो गोल्ड का जो एडजेक्टिव होता है वो हो गया golden, G O L D E N. तो आपका जो हो गया गोल्ड का हो गया गोल्डन। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं आपका अलग verb of the given noun. जो नाउन है H E I G S T noun है, इसका वर्ब क्या होगा, हाई होगा, हाइटेन होगा, हाईली होगा या हाइट होगा। तो इसका जो आंसर है वो हो गया B, H E I G S T E N, heighten means होता है बढ़ना, तो इसका हो गया वर्ब बी। तो आपका हाइट का हो गया हाइटेन। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट देखिए आपका Mock test हो गया समाप्त। तो देखिए Mock test तो समाप्त हो गया। अगर आप आपको अगर इस कुछ समझ नहीं आया हो तो उसे फिर से आप वीडियो को स्टार्टिंग से देखिए, आपको ज़रूर आपको इससे फ़ायदा मिलेगा, आपको ज़रूर इससे समझ में आएगा। अगर पिछले वाला Mock test, पीछे वाला synonyms, Physics का Mock test अगर आप नहीं दिए हैं, प्रीपोजिशन कंप्लीट नहीं किए तो उसे जाकर आप वीडियो में जाकर देख सकते हैं। अगर इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए और लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तब तक देखिए हम लोग तब जो भी आपका Mock test यहाँ पे कराया जा रहा है वो सारे इंपॉर्टेंट हैं और सारे इंपॉर्टेंट इसमें वर्ड कराया जा रहा है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब के, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thanking you for watching this video. धन्यवाद।